आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में देखिए हमसे क्या बोला है कि in a series if T n is equals to n upon n plus one factorial then twenty summation of T n from n is equals to one से ट्वेंटी ये कितना होगा? ठीक है तो देखिए क्वेश्चन क्या दिया है सबसे पहले लिख लेते हैं। देखिए हमें टी एन क्या दिया है, ये दिया है देखिए n upon n plus one factorial. ठीक है, अब देखिए डिनोमिनेटर में एन प्लस वन है और ऊपर एन है, तो देखिए हम क्या करेंगे, न्यूमरेटर को एन प्लस वन के टर्म्स में लाने के लिए एक प्लस और माइनस वन कर देंगे, तो देखिए क्या हो जाएगा, n plus one minus one by n plus one factorial. ठीक है, ये चीज़ आ गई। अब देखिए न्यूमरेटर में एन प्लस वन मिल गया इस ये करने से, और देखिए माइनस वन भी कर दिया तो कोई फ़र्क नहीं पड़ा हमें। तो देखिए टी एन मेरा क्या हो जाएगा, इसको मैं लिखूंगा n plus one by n plus one factorial minus one upon n plus one factorial, ये मेरा टी एन हो गया। अब तो देखिए इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, एन प्लस वन बाय, देखिए एन प्लस वन फैक्टोरियल है तो इसको, इसको, इसको मैं लिख सकता हूँ n plus one into n factorial, ठीक है, minus one upon n plus one factorial. तो देखिए ये वाला टर्म तो कट हो जाएगा, n plus one n plus one, और फाइनली जो टी एन बचेगा वो क्या होगा, देखिए one upon n factorial minus one upon n plus one factorial. ठीक है, तो देखिए ये चीज़ आ गया मुझे। अब देखिए हमें क्या बोला है क्वेश्चन में कैलकुलेट करने के लिए, sigma n is equals to one से लेके ट्वेंटी तक ऑफ टी एन। ठीक है, तो देखिए ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा sigma n is equals to one से लेके ट्वेंटी तक किसका, one by n factorial minus one upon n plus one factorial. तो देखिए इसको अगर मैं सीरीज़ को ओपन करके लिखूँ तो देखिए क्या होगा, n is equals to one से लेके ट्वेंटी तक, तो ये आ जाएगा देखिए one upon one factorial minus one upon two factorial, ये फर्स्ट टर्म आ गया, प्लस सेकेंड टर्म जब n is equals to two हो जाएगा तो one upon two factorial minus one upon three factorial, similarly one upon three factorial minus one upon four factorial and so on till last term, second last term देखिए इसका क्या आ जाएगा, लास्ट टर्म देखें हम तो देखिए क्या आ जाएगा, one by twenty factorial minus one by twenty one factorial, और इसके पहले वाला टर्म आएगा one by nineteen factorial minus one by twenty factorial. ठीक है, इस तरह से पूरी ये सीरीज़ कंटिन्यू होती जाएगी। अब देखिए यहाँ हम देखें तो देखिए ये minus one by two factorial plus one by two factorial cancel, minus one by three factorial plus one by three factorial cancel. इसी तरह ये माइनस वन बाई फोर आगे वाले के साथ कैंसिल हो जाएगा और देखिए ये minus one by twenty and plus one by twenty ये भी कैंसिल आउट होता रहेगा। तो फाइनली क्या बचेगा, sigma n is equals to one से लेके ट्वेंटी टी एन, इसकी वैल्यू क्या बचेगी, one minus one by twenty one factorial. ठीक है, तो देखिए इसको अगर मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूं तो ये आएगा twenty one factorial minus one by twenty one factorial. ठीक है, तो ये मेरा हो जाएगा समेशन ऑफ सीरीज। तो ऑप्शंस अगर देखें तो twenty one factorial minus one by twenty one factorial answer आ जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।